हाय डियर्स, मैं niraj sir स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Matric Mission में। चलिए, तो मैं आज आपको पढ़ाऊंगा वही टेंथ का गणित प्रश्नावली 1.1, जिसका एक वीडियो यूट्यूब पे अपलोड है, आप देख चुके हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन हम देखने चल रहे हैं, थोड़ा भी हार्ड नहीं होगा और आप उसको आराम से बना सकते हैं। बस केवल आवश्यकता है आराम से मोबाइल को रख करके और कॉपी और पेन निकाल लीजिए और निकाल करके लिखिए। जब तक लिखिएगा नहीं तब तक जीतिएगा नहीं, समझ रहे हैं ना बात को। चलिए, और जैसे अभी खूब गौर से मेरे बातों को सुन रहे हैं और देख रहे हैं, वैसा ही बरकरार रखिएगा आगे तक, ठीक है। चलिए, तो अभी आपके सामने ये गणित है और इसमें क्वेश्चन नंबर दो दिया हुआ है जो प्रश्नावली 1.1 का है, ठीक है। इसी क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है। अब देखिएगा, इसको हम लोग बनाते हैं, थोड़ा सा इसको ऊपर कर ले, बात बराबर ध्यान देना है। फिर इधर उधर देखिएगा तो नहीं ना समझ में आएगा। अभी इधर उधर मत देखिए और किसी से बात मत करिए, वीडियो को बढ़िया से देखिए, समझ रहे हैं। चलिए देखिएगा, आपके सामने क्वेश्चन है ये दो नंबर, और कह रहा है कि दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक, कौन पूर्णांक बुआ, धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। कोई दिक्कत? अब देखिए, अधिकतर बच्चा को ये लगता होगा बहुत हार्ड है, है ना, क्योंकि आप इसको हार्ड बना दिए हैं। गणित कहता है कि आप जितना रिवीजन करेंगे उतना ही बेस्ट परफॉर्मेंस होगा और उतना ही बेस्ट आपका डिवीजन होगा, है ना। इसलिए आप पहले इस क्वेश्चन को समझिए, फिर आप कॉपी पर लिखेंगे, उसके बाद फिर एक दो बार आप बिना देखे खुद से बनाएंगे, ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा, है ना। चलिए, एकदम साफा इसको गर्दा उड़ा के बना देना है। ऐसे करो क्वेश्चन तैयार, लेकिन पहले समझेंगे तब। देखिए, इसको हम लोग क्या करते हैं, ये धनात्मक विषम पूर्णांक की बात किया जो इतना इतना के रूप का होता है। सबसे पहले गणित में हम लोग यहाँ हल लिख देते हैं। क्या लिखते हैं बाबू? हल। और उसके बाद क्या करते हैं, मान लेते हैं। क्या मानते हैं, माना कि धनात्मक विषम पूर्णांक। अब मानना क्या है, तो आप यहाँ पे ए मान लेंगे। अब ए मानेंगे तो आप सोचेंगे कि सर ए मान लिए हैं, कैसे माने हैं, आप तो सामने बैठे हैं नहीं कि हम बताएंगे कैसे माने हैं, इसलिए थोड़ा सा आप समझ लीजिए। आप पढ़े हैं कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, याद करिए, पढ़े हैं ना, जस्ट इसके पीछे वाला वीडियो में इस पर बहुत बार हम चर्चा किए हैं। तो देख लीजिए कि यहाँ है दिया है सिक्स क्यू प्लस वन, तो यहाँ पे बी के जगह पे सिक्स होगा, क्यू के जगह पे क्यू ही है, आर के जगह पे क्या दिया बाबू, एक दिया है। तो इसका मतलब है कि हई जितना टर्म यहाँ दिखाई दे रहा है ये सभी टर्म वहाँ तो दिया है, एगो ए ही ना, ना दिया है। तो इसी को मान लेते हैं कि माना कि धनात्मक विषम पूर्णांक बराबर ए। कोई दिक्कत? आप चाहेंगे तो लिख सकते हैं सो ए बराबर क्या लिखेंगे, six Q plus one, six Q plus three, चाहे सिक्स क्यू प्लस फाइव। वो अब यहाँ ध्यान देना है कि इसमें आपको बी दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है, बी। बी क्या है, तो ये सिक्स क्यू है, सिक्स और क्यू प्लस वन है, तो यहाँ पे सिक्स क्या है, बी है। देखिए बी के स्थान पर यहाँ सिक्स है, तो इसको लिख दिए। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब देखिए आर लिखना है, आर मतलब शेषफल। तो वो जब यहाँ आर हम लिखेंगे बाबू, तो ये जो बी है ना, ये बी से हमेशा छोटा ही आर होता है, है ना। तो इसको हम लोग लिखेंगे कितना, zero one two three four five, ठीक है, क्योंकि ये यहाँ पे सिक्स तो है ही है, तो इससे छोटा हम इसको क्या करते हैं, लिख देते हैं। अब देखिए उसी का यूज करते हैं, किसका, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का, जो पिछले वीडियो में आप यूज किए हैं। लिखेंगे तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, क्योंकि इसी के रूप में तो ये दिया हुआ है ना, इसी के रूप में दिया हुआ है ना। अब देखिए यहाँ लिखेंगे ए बराबर बी क्यू प्लस आर, वही बात लिखेंगे जहाँ जीरो से बड़ा और बराबर आर और आर से बड़ा बी। कोई दिक्कत? अब देखिएगा यहाँ पे हम लोग लिखेंगे ए, पहले यहाँ देख लीजिए आर है, अगर हम लोग आर यहाँ पे जीरो लेते हैं, क्या लेते हैं, जीरो, तो यहाँ हो जाएगा ए बराबर बी क्यू प्लस आर। इसका मतलब है कि बी के जगह पर क्या लिखेंगे, छः, क्यू वैसे ही है, आर के जगह पे क्या होगा, जीरो। तो इससे बनेगा ये सिक्स क्यू, जीरो को ऐड करेंगे तो हट जाएगा, तो यहाँ पे सिक्स क्यू आया। देखिए सिक्स क्यू जो आपके सामने दिखाई दे रहा है ना, ये एक सम संख्या है, इसके साथ एक गुना है, तो इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये सम क्या है, पूर्णांक है। ठीक है, ध्यान देना है, क्या है बाबू, सम पूर्णांक है। चलिए यहाँ तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर यहाँ तक अगर दिक्कत नहीं है तो आप इसको पहले कॉपी में क्या करिए, लिख लीजिए, फिर हम इसके आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए इसको हम क्लीन करते हैं। अब ध्यान देना है, चलिए इसको क्लियर ही कर देते हैं। अब इसके आगे देखना है, जहां आप आर एक बार क्या रखे थे, जीरो रखे थे। अब क्या करना है बुआ, आर को वन रखना है। तो ए बराबर अब direct six Q plus R लिख सकते हैं। अरे बी क्यू प्लस आर पहले लिखे हैं ना, तो बी के जगह तो सिक्स है ही है, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं सिक्स क्यू प्लस आर, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए यहाँ इस सिक्स क्यू होगा, आर के जगह पे कितना रखेंगे, एक। अब देखो ये कि क्या है, विषम पूर्णांक है, विषम है। अब इसके साथ जब ऐड हो गया तो ये क्या बन जाएगा, विषम पूर्णांक बन जाएगा। क्या बनेगा बाबू, विषम पूर्णांक। अब ध्यान दीजिए, इसी प्रकार से आर बराबर फिर टू रखेंगे, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर. तो यहाँ देखो तो है सिक्स क्यू और प्लस आर के जगह पर क्या रखेंगे, यहाँ टू रखेंगे। क्या रखेंगे हीरो, टू। तो देखिए यहाँ पे जब टू रखेंगे तो कौन पूर्णांक हो जाएगा, सम पूर्णांक हो जाएगा। क्या हो जाएगा हीरो, सम पूर्णांक हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, इधर देखिए, इधर इधर आर बराबर क्या है, थ्री, और कहाँ तक रखना है, फाइव तक। चलिए थ्री रखेंगे, फिर लिखेंगे ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर, इसको बढ़ा दीजिए सिक्स क्यू, आर के जगह कितना रखाएगा, थ्री। अब थ्री विषम संख्या है, इसके साथ ऐड कर दिया गया तो क्या हो जाएगा, विषम पूर्णांक हो जाएगा। क्या हो जाएगा हीरो, विषम पूर्णांक हो जाएगा। इसी प्रकार से फिर अगला स्टेप, भाई देखो कुछ हार्ड नहीं होता है, कोई हार्ड नहीं है, बस केवल आप अपने आप में अगर आप समझ गए कि मुझे इसको समझना है, किसी भी कंडीशन में समझना है। एक कहावत सुने हैं ना, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आप जिद कर लिए कि बिना तोड़ले ना छोड़बो तो किसी भी कंडीशन में जो है वो क्वेश्चन बन ही जाएगा आपसे, है ना, समझ रहे हैं ना। अब ध्यान दीजिए, यहाँ क्या रखेंगे, फोर, तो ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर, तो क्या हो जाएगा सिक्स क्यू प्लस बुआ आर के जगह पे चार, फोर। अब देखो इस सम संख्या है, इसके साथ ऐड किया गया तो कौन पूर्णांक बन जाएगा, सम पूर्णांक बन जाएगा। ध्यान देना है, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं हुआ होगा। अब देखो बुआ, एक ही स्टेप न बाकी है। चलिए तो आप यहाँ तक लिख लेंगे, फिर आर क्या रखेंगे, पाँच रखेंगे। चलिए इसको हम क्लीन करते हैं, आप वीडियो को रोक करके कॉपी में नोट कर लीजिएगा, है ना, और थोड़ा मुस्कुराते रहिए, लिखते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इससे होगा क्या कि आपके अंदर का एक्टिविटी जो है ना बेहतर तरीका से बरकरार रहेगा, ठीक है। देखिएगा, क्लियर ऑल कर दे, खत्म। अब देख बुआ, आर बराबर क्या लिखेंगे, पाँच, फाइव, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर, बबुओ है सिक्स क्यू अब प्लस आर के जगह फाइव, कौन संख्या है, तब यहाँ क्या लिखाएगा, विषम पूर्णांक। कोई दिक्कत है क्या? इस प्रकार से पूछ रहा है कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक इतना इतना और इतना के रूप का होता है, तो अब नीचे में जानते हैं क्या लिख देंगे, लिख देंगे अतः कोई भी, कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक क्या six Q plus one, six Q plus three तथा, ठीक है, तथा सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का होता है। कोई संकोच, कोई दिक्कत? चलिए तो आप इतना को कंप्लीट कर लेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो कम से कम अपने फ्रेंड के पास शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए ओके बाय।